हेलो दोस्तों स्वागत है आपका मेरी यूटूब चैनल में आज मैं आप लोगों की सान एक 9 से 10 साल की बेबी का कार्डिगन शेयर करूंगी मेजरमेंट आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी तो आप देख सकते हैं मैंने ये एक 10 साल की लड़की का स्वेटर बनाया हुआ है और इसका डिजाइन मैंने आप लोगों की सान पहले ही शेयर किया हुआ है इसलिए मैंने इसकी वीडियो अपलोड नहीं की तो आप देख सकते हैं आ कि चेक करें तो आपको यह दोनर डिजाइन महां मिल जाएंगे तो अब आप देखिए यह मैंने बॉर्डर इसमें हाथ से बना लिया है और उपर इसका जो भी पार्ट है यह मशीन में बना हुआ है तो हम सबसे पहले हाथ के बॉर्डर के लिए इसमें मैंने 110 फंदे लिये है क्योंकि यह बॉर्डर बनने के बाद इसमें फंदे अपने आप ही कम हो जाते हैं तो इसलिए मैंने इसमें 110 फंदे रखे और बॉर्डर बनने के बाद जो हमारे फंदे बचे वो 95 फंदे तो मैंने 95 फंदों से यहां अपने बगल तक की लेंथ कम्प्लीट कर ली और पीछ से बच्चे के हिसाब से रख सकते हो कम या जादा फंदे भी आप अपने बच्चे के हेल्थ के हिसाब से कम जादा कर सकते हो हूं अर फिर हमने वही अपना बगल घटाना है 3-2-1 और अपना शोल्डर कम्प्रीट कर लेना है पीछ दोस्तों फिर मैंने बाजू मैं इसमें 50 50 फंदे लिए और 50 फंदे से जब तक उपर हमारे यहां तक के 95 फंदे नहीं हो जाते हैं तब तक हमने अपना बाजू बना लेना है और बॉर्डर बनने के बाद हमने 4-8 सलाईयां लगा कर हर 34 सलाई में दोनों साइड से एक एक फंदा हमने बढ़ाते हुए जाना है और अप अपना बाजू हम कंप्लीट कर लेंगी और अपने बाजू को कंप्लीट करने की बार हमने वही बाजू के लास्ट में 3-2-1 करके हम अपना बगल भी घटाएंगे बाजू का और सेम प्रोसेस हमने पीछे वाले पल्ले में भी करनी है अपनी लेंद कंप्लीट करने की बार अपना बगल घटा के हम अपने स्वेटर को पूरा कर लेंगे और ये मैंने अपने कुरुशिया से ये फ्लावर लगाए हुए हैं आप बना भी सकते हो और नहीं भी बना सकते हो वो आपकी अपनी इच्छा है और अब आप देखिए गला आप कैसे भी बना लीजिए मैंने य हो आप अपने हिसाब से गला बना सकते हैं तो ये था हमारा बेवी स्वेटर का मेजर्मेंट और अगर आपको इसकी वीडियो चीर होगी तो मुझे कमेंट में जरूर बताना मैं आप लोगों के सान्थ इसकी वीडियो भी शेयर करूंगी I hope कि आप लोगों को वीडियो पस संदाई तो प्लीज लाइक शेर कमेंट करना और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना थैंक्स पर वाचिंग बाबाई टेक केर